नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका YouTube channel AB TECH में। दोस्तों आज है 10 मई 2020 और जान लेते हैं आज की प्रमुख खबरें। सबसे पहले शुरुआत करते हैं उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती से लेकर। दोस्तों उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की संशोधित उत्तर कुंजी कल जारी कर दी गई है और तीन प्रश्न ऐसे हैं जिनको कॉमन किया जाएगा या डिलीट किया जाएगा, अब इस बारे में कुछ भी स्पष्ट नहीं है। परीक्षा कमेटी इस पर निर्णय करेगी कि इन प्रश्नों को कॉमन किया जाए या फिर डिलीट किया जाए, ठीक है। और जो संशोधित उत्तर कुंजी आई है इसमें बहुत से ऐसे अभ्यर्थी हैं जो कि निराश हैं, सही प्रश्न को गलत किया गया, इस वजह से बहुत सारे अभ्यर्थी हैं जो कोर्ट भी जाने की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। उनका कहना है कि जो प्रश्न डिलीट किए जाने थे या जिसमें सबसे ज़्यादा संभावना थी बदलाव की, उसमें कुछ नहीं हुआ, ठीक है, और वो वाकई में गलत है, लेकिन जो प्रश्न सही थे उनको गलत किया गया है। परीक्षा संस्था ने ये कहकर गलत कर दिया कि ये प्रश्न आउट ऑफ सिलेबस हैं, ठीक है। तो बहुत से साथी हैं जो कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती को संशोधित उत्तर कुंजी को कोर्ट ले जाने की तैयारी कर रहे हैं और इसके लिए उनकी तैयारियां भी इस समय चल रही हैं। यहाँ पर आप लोग एक स्क्रीनशॉट देख सकते हैं। सभी निर्णय एवं बातों को ध्यान में रखते हुए सीनियर अधिवक्ता एवं पूर्व अध्यक्ष एवं पूर्व सचिव इलाहाबाद के माननीय अनिल तिवारी जी के हाथों केस को सौंपा गया है, जो इलाहाबाद बेंच में अपनी याचिका डालेंगे, ठीक है। तो संभवतः जल्द ही इनका केस लगेगा। वकील हायर हो चुके हैं, इस समय काम जोरों से चल रहा है। सोमवार यानी सोमवार या मंगलवार तक केस लिस्ट हो जाएगा, पूरी तैयारियां चल रही हैं। वहीं पर अगर सरकार की तैयारियों की बात माने तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि शिक्षक भर्ती परीक्षा के परिणाम तीन दिन में, ठीक है, एक दावा किया जा रहा है, हिंदुस्तान न्यूज़पेपर है और यहाँ पर कहा जा रहा है कि तीन दिन के अंदर हिंदुस्तान ने कहा है कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती का परिणाम जारी कर दिया जाएगा। यानी शनिवार को आंसर की जारी हुई है तो रविवार, सोमवार, मंगलवार, मंगलवार शाम तक ये परिणाम जारी किया जा सकता है, ठीक है। अगली शिक्षक भर्ती की बात करते हैं तो असिस्टेंट प्रोफेसर के उनतालीस सौ पदों पर भर्ती प्रक्रिया शुरू होनी है, लेकिन अभी तक भर्ती प्रक्रिया शुरू नहीं हो पाई है। अब तक की देखा जाए तो सबसे बड़ी भर्ती होगी असिस्टेंट प्रोफेसर की, ठीक है। बात करते हैं विज्ञापन संख्या छियालीस में पैंतालीस विषयों के तहत सोलह सौ बावन पद थे। विज्ञापन संख्या सैंतालीस के तहत पैंतीस विषयों के ग्यारह सौ पचास पद थे और इस भर्ती में विज्ञापन संख्या पचास के अंतर्गत उनतालीस सौ पद हैं। तो कहने का मतलब पदों के हिसाब से सबसे बड़ी भर्ती है और ऐसी सूचना मिली है उच्च उच्च शिक्षा निदेशालय शासन को इस बारे में एक बार फिर से पत्र लिखने जा रहा है कि जल्द से जल्द इस भर्ती को हरी झंडी दें और उसके बाद इस भर्ती को शुरू कराया जा सके। ये भर्ती प्रक्रिया कई बार ठप हुई है और शासन के से इसको हरी झंडी नहीं मिल पा रही, इस वजह से इसका विज्ञापन अब तक नहीं जारी किया जा सका है। अगली न्यूज़ की बात कर लेते हैं तो सीबीएसई के बोर्डों में 10 मई से जो है स्कूलों में मूल्यांकन कार्य शुरू हो गया है आज से, ठीक है। तो यहाँ पर भी देख सकते हैं सीबीएसई के 3000 स्कूल मूल्यांकन केंद्र, छात्रों की उत्तर पुस्तिका अध्यापकों घर भेजी जाएगी, घर से ही इसका मूल्यांकन किया जाएगा, ठीक है। तो घर में रहकर शिक्षक इन कॉपियों का मूल्यांकन करेंगे। ट्वीट करके गृह मंत्री अमित शाह का आभार व्यक्त किया शिक्षक जो मंत्री हैं उन्होंने, और उन्होंने कहा, एचआरडी मिनिस्टर की बात हो रही है यहाँ पर, कि छात्रों की उत्तर पुस्तिका मूल्यांकन केंद्र से अध्यापकों के घर भेजी जाएगी और उन्हीं के घर में मूल्यांकन किया जाएगा। उन्होंने कहा कि मुझे विश्वास है कि हम एक सौ तिहत्तर विषयों की डेढ़ करोड़ कॉपियाँ का मूल्यांकन जल्दी करेंगे और जैसे ही उनतीस विषयों की परीक्षाओं का मूल्यांकन हो जाएगा उसके बाद एक से पंद्रह जुलाई के बीच में बाकी परीक्षाएं संपन्न होंगी। बात करते हैं अगली अपडेट की, तो इलाहाबाद विश्वविद्यालय व उससे संबद्ध जो कॉलेज है वहाँ पर एडमिशन की प्रक्रिया शुरू हो गई है। आज 10 मई से इसके ऑनलाइन एडमिशन शुरू होंगे, ठीक है, और कई पाठ्यक्रम के तहत यहाँ पर प्रवेश होंगे। कोई भी अंतिम डेट अभी निर्धारित नहीं की गई है क्योंकि लॉकडाउन की स्थिति है, ऐसे में ज़्यादा से ज़्यादा लोग अभ्यर्थी इसका फॉर्म भरें, इसलिए कोई अंतिम डेट नहीं है। आप देख सकते हैं कौन कौन से कोर्सेज के तहत एडमिशन होंगे। तो यहाँ पर देखिए, इलाहाबाद विश्वविद्यालय में BA, BSc, BCom, BFA, BPA, BPE सहित स्नातक के अन्य पाठ्यक्रम में प्रवेश के लिए आवेदन लिए जाएंगे। वहीं परा स्नातक कोर्स की बात करते हैं तो MSc, MCom, theatre A film सहित B LLB, LLB, LLM, Minerva, MBA कई सारे कोर्स हैं, इनके तहत आप लोगों के एडमिशन लिए जाएंगे। तो अगर आप भी करने के इच्छुक हैं तो आवेदन आज से कर सकते हैं, ठीक है। फीस की बात कर लेते हैं तो सामान्य के लिए आठ सौ रुपये फीस है, एस सी एस टी के लिए चार सौ रुपये फीस आप लोगों को लगेगी। कैसे आवेदन करना है तो आवेदन करने के लिए आप लोग इलाहाबाद की वेबसाइट विजिट कर सकते हैं। अगली अपडेट की बात करते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं 20 लाख रोजगार देने की तैयारी करें, योगी जी ने कहा है कि ये बीस हज़ार लोग लाख लोगों को रोजगार देंगे। कहाँ पर कौन सा रोजगार है थोड़ी नज़र डाल लेते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं मुख्यमंत्री ने कहा है कि प्रवासी कामगारों के लिए 20 लाख रोजगार उपलब्ध कराने की बड़ी कार्य योजना तैयार की जाए। महिला स्वयं सहायता समूहों को रेडीमेड कपड़े एवं स्वेटर आदि तैयार करने के लिए प्रशिक्षित किया जाता है। जो प्रवासी मजदूर आ रहे हैं उनके लिए ये 20 लाख रोजगार देने की तैयारी करने के आदेश दिए गए। हालांकि इस तरीके से आदेश तो बहुत आते हैं लेकिन सब न्यूज़ पेपर तक ही सीमित रह जाते हैं।
अगली न्यूज़ की बात कर लेते हैं तो बेसिक स्कूलों में आप लोग जानते हैं शिक्षकों के ऑनलाइन ट्रांसफ़र होने थे। फिलहाल लॉकडाउन के चलते सभी ट्रांसफ़र ठप हैं, ट्रांसफ़र की प्रक्रिया रुकी हुई है। ठीक है, तो बेसिक शिक्षा मंत्री का कहना है कि ऐसे में शिक्षकों को निराश होने की ज़रूरत नहीं है। बड़े स्तर पर शिक्षकों के तबादले की प्रक्रिया होनी है। तेज़ी से प्रक्रिया चल भी रही थी, कोविड नाइन्टीन के कारण से ये सब प्रभावित हुआ है। ऐसे में शिक्षकों को इतनी जल्दी निराश होने की ज़रूरत नहीं है। हम क्वालिटी एजुकेशन पर भी काम कर रहे हैं। ठीक है, डॉक्टर सतीश चंद्र द्विवेदी ने ये बातें कही है। उन्होंने कहा छः महीने से ट्रांसफ़र की प्रक्रिया लटकी है और जैसे ही स्थिति सामान्य होगी उसके बाद इसको शुरू किया जाएगा। अगली न्यूज़ की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर अपडेट है अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती के अभ्यर्थियों के बारे में लिखा है कि अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती के पुनर्मूल्यांकन में उत्तीर्ण को नियुक्ति नहीं। आप लोग जानते हैं कि अड़सठ हज़ार पाँच सौ में के कई शिक्षकों को कोर्ट से आदेश आया था कि इन शिक्षकों को ज्वाइनिंग करवाया जाए। तो मार्च में हाई कोर्ट ने के आदेश पर अड़सठ हज़ार पाँच सौ सहायक अध्यापक भर्ती के चयनितों को नियुक्ति का प्रकरण लॉकडाउन के कारण रुका हुआ है। नए अभ्यर्थियों को चिंता है कि नए जो चयनित हैं अपने साथियों से पिछड़ जाएंगे। हाईकोर्ट के आदेश पर तेईस अभ्यर्थियों को नियुक्ति देने का अनुमोदन शासन ने किया है। परिषद कार्यालय में करीब सत्तावन अभ्यर्थियों के पुनर्मूल्यांकन में उत्तीर्ण होने का दावा किया गया है। बाकी का प्रस्ताव शासन को भेजा गया, उसका अनुमोदन मिलते ही नियुक्ति की जाएगी, लेकिन ये नियुक्ति फिलहाल लॉकडाउन के कारण फंसी हुई है। तो दोस्तों ये हो गई आज की पूरी अपडेट। आशा करते हैं वीडियो पसंद आया होगा। इसी प्रकार के वीडियोस पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।